तो गाइज अब तक आपने Kinemaster से सिर्फ वीडियो एडिटिंग की थी, लेकिन इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूं आप अपने Kinemaster से एक प्रोफेशनल Thambnail कैसे क्रिएट कर सकते हैं अपने यूट्यूब चैनल की वीडियोज़ के लिए। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने Kinemaster को ओपन करना है। ओपन करने के बाद में ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो सिंपली आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद में आपके सामने सेलेक्ट एस्पेक्ट रेशियो, तो आपको सिंपली यहाँ पे सोलह इंटू नाइन वाले क्लिक कर देना। इस पर क्लिक करने के बाद में ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो सिंपली आपको मीडिया वाले बटन पे क्लिक कर देना। तो मीडिया वाले बटन पे जैसे आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद में आपके पास अगर खुद का फ़ोटो कोई भी हो तो आप बैकग्राउंड में यूज़ कर सकते हो। अदरवाइज आपको यहाँ पे बैकग्राउंड के कलर मिल जाएंगे। तो सिंपली आप जो भी कलर रखना चाहो रख सकते हो। यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छे बैकग्राउंड मिल जाते हैं और आप उनको एडिट भी कर सकते हो। तो सिंपली मैं यहाँ पे एक बैकग्राउंड ले लेता हूँ जो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो सिंपली ये पिंक वाला मैं यहाँ से ले लेता हूँ। तो पिंक वाला बैकग्राउंड लेने के बाद में सिंपली आपको यहाँ पे ड्रैग करके इसे ये रेड कलर की लाइन है इसको यहाँ पे लेके आ जाना। लेके आने के बाद में आपको सिंपली यहाँ पे लेयर पे क्लिक कर देना। लेयर पे क्लिक करने के बाद में अगर आप इस बैकग्राउंड के ऊपर कोई फ़ोटो वगैरह अपना कोई पीएनजी फ़ोटो ऐड करना चाहो तो सिंपली मीडिया वाले बटन पे जैसे आप जाओगे, जाने के बाद में आपको यहाँ पे जो भी आपकी फ़ोटो जहाँ पर भी हो आप सिंपली उसे लेकर आ सकते हो। तो सिंपली मैं एक फ़ोटो अपना यहाँ पे लेके आ जाता हूँ, जिस प्रकार ये फ़ोटो मेरा आ चुका और इसका कलर कूलर कलर भी चेंज कर सकते हैं। हम कलर एडजस्टमेंट में जाएंगे तो यहाँ पे हम कम ज़्यादा किसी भी हिसाब से अपने कलर को एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो सिंपली इस प्रकार आप अपने फ़ोटो ऐड कर सकते हो। इसके बाद में सिंपली आपको लेयर पे क्लिक कर देना। लेयर पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे टेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा। तो टेक्स्ट वाले ऑप्शन में जाके जो भी आप अपने Thambnail पे लिखना चाहो लिख सकते हो। तो यहाँ पे मैं सिंपली एक वर्ड यहाँ पे लिख लेता हूँ, मेरे चैनल का नाम लिख लेता हूँ TechnoVIKI. तो इस प्रकार ये नाम आ जाएगा। नाम आने के बाद में यहाँ पे आप देखिएगा यहाँ पे आपको डबल ए वाला ऑप्शन मिलेगा। सिंपली इस पर क्लिक कर देना। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको काफ़ी अच्छे अच्छे फ़ॉन्ट यहाँ पे देखने को मिलेंगे जो आपको किसी भी Thambnail maker एप्लीकेशन के अंदर नहीं मिलते हैं। तो सिंपली आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे अच्छे जो भी आपको अच्छा लगे, और अगर आप और भी फ़ॉन्ट यहाँ पे डाउनलोड करना चाहो तो सिंपली यहाँ पे एक डाउनलोड कैरेट मिलेगी। तो सिंपली इस पर क्लिक कर देना। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने काफ़ी ज़्यादा फ़ॉन्ट यहाँ पे ओपन होके आ जाएंगे। यहाँ पे काफ़ी अलग अलग फ़ॉन्ट है, आपको जो भी अच्छा लगे डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको फ़ॉन्ट पे क्लिक कर देना। फ़ॉन्ट पे क्लिक करने के बाद में आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा। तो डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करके आपका यहाँ पे फ़ॉन्ट डाउनलोड हो जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा जिस भी फ़ॉन्ट ने को आपने डाउनलोड किया है। तो सिंपली मैं यहाँ पे एक फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ जो काफ़ी अच्छा है। तो यहाँ पे मैं एक फ़ॉन्ट ले लेता हूँ, ये फ़ॉन्ट ले लेता हूँ। ये फ़ॉन्ट लेने के बाद में यहाँ पे आप देखिएगा कितना अच्छा ये फ़ॉन्ट लगता है। और यहाँ पे अगर आप इसका कलर चेंज करना चाहो तो यहाँ पे कैंची के पास में कलर का ऑप्शन है। सिंपली आप जो भी कलर रखना चाहो रख सकते हो। मैं यहाँ पे एक ग्रीन कलर ले लेता हूँ। तो यहाँ पे आप अपने फ़ॉन्ट का रंग, टेक्स्ट का कलर भी डाल सकते हो। इसके बाद में आपको नीचे की तरफ जाना है। नीचे की तरफ जाने के बाद में अगर आप अपने टेक्स्ट के बैकग्राउंड में कलर देना चाहते हो तो यहाँ पर बैकग्राउंड कलर का ऑप्शन है आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको बैकग्राउंड में जो कलर रखना है सिलेक्ट कर लेना। तो यहाँ पे मैं एक सिंपली एक कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे येलो कलर हम सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के आप बैकग्राउंड को किस प्रकार इजिबल रखना चाहते हो, डार्क या एकदम फुल डार्क, जिस तरीके से करना चाहो आपको सिंपली कलर सेलेक्ट करके यहाँ पे जो आगे बटन है इस पर क्लिक कर देना। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके बैकग्राउंड में, एक टेक्स्ट के बैकग्राउंड में यहाँ पे कलर आ जाएगा। अगर आप इस कलर को फुल स्क्रीन में रखना चाहो तो यहाँ पे नीचे फुल बैकग्राउंड पे ओके कर देना। जैसे इस पर ओके करोगे आपका यहाँ पे देखिए आप देख पाइए जिस प्रकार आप एडिट करना चाहो कर सकते हो। अगर आप टेक्स्ट को आउटलाइन देना चाहो, टेक्स्ट के चारों तरफ जिस भी कलर के आउटलाइन आउटलाइन देना चाहो दे सकते हो। यहाँ पे जो भी कलर आपको अच्छा लगे सिंपली उसको सिलेक्ट कर लेना, ओके के बटन पर क्लिक करना और यहाँ पे इसको इनेबल कर देना। जैसे ही इनेबल करोगे आपका यहाँ पे आउटलाइन ऑप्शन ऑन हो जाएगा। तो इस प्रकार आप अपने टेक्स्ट डाल सकते हो। और गाइज मैं आपको बता दूं अलग अलग फीचर आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। तो जैसे आप लेयर पे क्लिक करोगे, लेयर पे क्लिक करने के बाद में आपको इफेक्ट में जाना है। इफेक्ट में जाने के बाद में आपको काफ़ी ब्लर इफेक्ट यहाँ पे मिल जाते हैं जो कि आपको किसी Thambnail maker में नहीं मिलते। तो जो भी ब्लर ब्लर इफेक्ट आप यहाँ पे रखना चाहो लग रख सकते हो। काफ़ी ज़्यादा अलग अलग इफेक्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। जो भी देखिए गाइस स्क्रीन पे जो भी आपको अच्छा लगे, जिस भी प्रकार आप रखना चाहो, काफ़ी अलग अलग इफेक्ट आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, तो ऐड कर सकते हो आप। इसके बाद में आपको जाना है ओवरले पे। ओवरले पे जाने के बाद में आपको काफ़ी ज़्यादा फॉन्ट यहाँ पे टेक्स्ट क्लाउड काफ़ी ज़्यादा अलग अलग देखने को मिल जाते हैं। और गेट मोर पे जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो जो भी आपको चाहिए, जो भी यहाँ पे टेक्स्ट फॉन्ट वगैरह जो भी चाहिए, इमोजी वगैरह जो भी आप डाउनलोड कर सकते हो। सिंपली जैसे मैं ये इससे डाउनलोड करना चाहता हूँ तो इस पर क्लिक करूँगा। क्लिक करने के लिए के बाद हम डाउनलोड बटन पे क्लिक करते ही मेरे ऑप्शन यहाँ पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे जैसे मैं कोई भी एरो वगैरह का साइन लेना चाहूँ तो ले सकता हूँ। यहाँ पे देखिएगा यहाँ पे एरो मेरे ने ले लिया। जो भी आप किसी के भी एरो वगैरह दर्शाना चाहते हो तो दर्शा सकते हो। इस प्रकार आप एरो भी लगा सकते हो। तो इस प्रकार आप अपना एक प्रोफेशनल Thambnail क्रिएट कर सकते हो गाइज। और इसको क्रिएट करने के बाद में सिंपली आपको इस पर बैक नीचे की तरफ इसे कर देना और बैकग्राउंड वाले ऑप्शन पे इस पर क्लिक करोगे। बैकग्राउंड कलर पे जैसे आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे एक डस्ट बॉक्स मिलेगा और इसके ऊपर आपको एक ये बटन मिलेगा, इसको सिंपली क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद में आप capture and save frame at play head पे आपको क्लिक कर देना। जैसे आप इसको पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद में आपका यहाँ पे भी Thambnail आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा और इस प्रकार आप अपनी Thambnail क्रिएट कर पाओगे। तो ये काफ़ी सिंपल स्टेप अपनी यूट्यूब के लिए Thambnail बनाने का। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं वीडियो में, तब तक के लिए बाय।